हेलो हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, नमस्ते। कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है फिर से हमारे नए ब्लॉग में। तो दोस्तों सुबह हो गई है और अभी सुबह के बज रहे हैं आठ। तो हमारी आज चाय जो है काफ़ी लेट बन रही है। तो जब से ज़्यादा सर्दी पड़ने लगी है तब से हम जो है साढ़े सात बजे तक उठते हैं, क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है और हमारे आर्थर हमारे साथ में ही उठ जाते हैं, तो इसीलिए थोड़ा लेट ही उठते हैं। तो यहाँ पे चाय हमारी बन गई है। उसके बाद में चाय ब्रेड का नाश्ता सभी लोग कर लेते हैं और बाद में खाना पीना बनाएंगे। तो यहाँ पे जो है चाय नाश्ता करके उसके बाद में मसाला पीसेंगे सील पर, क्योंकि पिसा हुआ मसाला हमारा ख़त्म हो चुका है। तो यहाँ पर जो है बच्चों को भी खिला दिया है ब्रेड वगैरह थोड़ा बहुत, और तो जब तक जो है खेलते रहेंगे। नाश्ता हमारा हो गया है। उसके बाद में मसाला पीसने लगे हैं सील पर। तो यहाँ पे हल्दी, मिर्च, धनिया, गरम मसाला और प्याज, लहसुन सारी चीज़ें अच्छे से कट कर ली हैं। और उसके बाद में जो है इसी में पीस लेंगे, प्याज भी पीस लेंगे। तो लहसुन नहीं, आलू में लहसुन नहीं पड़ता है तो प्याज ही डाला है। प्याज कट करके रख लिया है। तो पहले मसाला अच्छे से पीस लेंगे, उसके बाद में साथ में प्याज भी पीस लेंगे। तो इससे जो है ग्रेवी बहुत ही अच्छी बनती है और अच्छा टेस्ट भी आता है। तो पिसा हुआ मसाला ख़त्म हो गया था तो इसीलिए सिल पर पीसना पड़ रहा है। तो यहाँ पे मसाला हमारा अच्छे से पीस चुका है और इसी में हमने प्याज भी पीस लिया है। तो हमारी सील में जो है दांत नहीं है, इसमें काफ़ी दिन से नहीं हुए हैं, दो तीन साल हो गए हैं। तो थोड़ा टाइम लग जाता है मसाला पीसने में, और दांत होते हैं तो अच्छे से जल्दी से मसाला जो है हमारा पिस जाता है। और यहाँ पर मसाला पिस चुका है तो मसाला अपना जो है कटोरी में धो लेते हैं पानी से अच्छे से, और उसके बाद में सब्जी बनाएंगे। तो आज हम सब्जी में बनाएंगे मटर आलू टमाटर की सब्जी। तो आज आलू उबाले नहीं हैं, कच्चे आलू ही काट लिए हैं और मज़े मटर वगैरह छील के रख ली है। तो सब्जी पहले ही हमने तैयार करके रख ली थी, चाय बन रही थी तभी ही तैयार करके रख ली थी। साथ में चाय बन रही थी, उधर सब्जी भी तैयार हो गई थी और बाद में मसाला पीसा था। तो यहाँ पे मसाला उठा लिया है, कटोरी में कर लेंगे और उसके बाद में सब्जी छौंकेंगे। और सर्दी इतना ज़्यादा है कि काम करने में मतलब इतना ज़्यादा दिक्कत होती है, जल्दी जल्दी से हाथ नहीं चल रहे थे क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा पड़ रही है। और उंगली जो है सुबह सुबह एकदम से ऐसा लगता है कि कट सी रही हो ठंडा पानी से। मतलब सुबह के काम जो भी होते हैं, काम पानी में ज़्यादा हाथ रहते हैं, कहीं सब्ज़ी धुलना, कहीं कुछ करना, कहीं कुछ करना, तो पानी में ज़्यादा भीगते रहते हैं। तो इसीलिए जो है सुबह के टाइम ना ही आग ताप पाते हैं, क्योंकि काम करें कि आग तापें तो सारे काम हो जाते हैं, तभी जाके आग तापना होता है। तो यहाँ पर जो है उंगली हमारी सीधी नहीं हो रही थी और यहाँ पे जीरा डाल दिया था। उसके बाद में मसाले भून लिए हैं, साथ में डाल दिया है टमाटर और डाल देंगे नमक ताकि टमाटर हमारे अच्छे से गल जाएँ। और बहुत ही अच्छे से सब्ज़ी बनती है जब सील पर मसाला पीस कर बनाओ और उसी में प्याज पीस लेते हैं तो बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बनती है। तो यहाँ पे मटर आलू भी डाल दिए हैं और अच्छे से चला देंगे। उसके बाद में डाल देंगे पानी। तो रसीली बनाएँगे क्योंकि हस्बैंड जी को रसीली सब्ज़ी ज़्यादा पसंद है, रसा वाली, तो रसा वाली ही बनाएँगे। तो यहाँ पे सब्ज़ी हमने छौंक दी है और पानी डाल देंगे। तो सब्ज़ी के बराबर से डाल दिया है पानी और उसके बाद ढक देंगे। जब तक सब्ज़ी हमारी पकेगी तब तक जो है आटा वगैरह हमने लगा लिया था। तो यहाँ पे सब्ज़ी को है ये अलग कटोरे में कर लेंगे क्योंकि लोहे की कढ़ाई है तो काली पड़ जाती है, अगर ज़्यादा देर तक रखी रहती है लोहे की कढ़ाई में तो सब्ज़ी काली पड़ जाती है, तो इसीलिए अलग कटोरे में रख लिया है। और यहाँ पे बना रहे हैं पराठे, माउंटेन पराठे बोलते हैं जिनको, माउंटेन पराठे बोलते हैं। तो ये तीन कोने वाले माउंटेन पराठे हैं। तो यहाँ पर जो है ये है रिफाइंड ऑयल जो कि जम जाता है, सर्दियों में काफ़ी जम जाता है। तो इसको जो है हमने अलग कटोरी में निकाला था और थोड़ा सा पिघला भी लिया था, फिर भी जो है थोड़ा बहुत जमा है, जम गया है। वैसे फॉर्चून वाला नहीं जमता है और ये कोई दूसरा है तो ये जम जाता है। और यहाँ पर जो है पराठे सेंक दिए हैं। उसके बाद में हस्बैंड जी को दे दिया था खाना खाने के लिए, तो वो खा पी कर चले गए हैं और साथ में हमने भी जल्दी से खा लिया था खाना। और उसके बाद में अपना काम शुरू करना कर दिया है फिर से। तो यहाँ पे बर्तन धुल लेते हैं और उसके बाद में लगाएंगे झाड़ू। अभी झाड़ू भी नहीं लगी है तो पहले बर्तन धुल लेंगे, उसके बाद में झाड़ू लगाएंगे। जब काम करने बैठ जाओ ना तब नहीं सर्दी लगती है, वैसे खाली बैठो ना तो सर्दी सबसे ज़्यादा लगती है और काम करते रहो फिर नहीं लगती है। वैसे तो बर्तन धुलने लगो फिर नहीं पता चलता है कि कितनी सर्दी है कितनी नहीं है, बस गरम गरम पानी समर चला के भर लेते हैं तो जल्दी से जो है बर्तन भी हमारे धुल जाते हैं। वैसे ठंडा पानी होता है तो हाथ बिल्कुल भी नहीं चलते हैं। और इधर जो है इतने धीरे धीरे से बर्तन मांज रहे थे कि उंगलियां जो है सीधी ही नहीं हो रही थी, इतना ज़्यादा ठंडा है। तो यहाँ पे लाइट भी आ गई थी तो पानी जो है गरम गरम सा निकल रहा था, तो जल्दी से बर्तन हमारे धुल गए थे। और उसके बाद में आ गए हैं झाड़ू लगाने के लिए। तो झाड़ू हमारी काफ़ी लेट लग रही है, बारह बजे बज गए थे सारा काम करते करते, क्योंकि सर्दी है और बीच बीच में बच्चों को भी देखना पड़ता है और उनको भी तैयार किया बच्चों को। और घर के सारे काम किए, उसके बाद में सबसे लास्ट में झाड़ू लगाई थी। तो यहाँ पे ये इतनी सारी पॉलीथीन निकल पड़ी हैं, बच्चों ने फैलाई हैं पूरे घर में, खेलते रहते हैं। इसी की पतंग बना बना कर खेलते रहते हैं तो इसीलिए फैली हुई घूम रही है पन्नी सारी। तो आग जलाने के काम में आ जाती हैं ये तो इसीलिए जो है नहीं फेंकते हैं तो इनको जो है अभी इकट्ठा करके रख देंगे, आग जलाने के काम आ जाएँगी सारी पन्नी। और सभी दोस्तों ने बहुत ही अच्छे अच्छे कमेंट किए हमें बहुत ही अच्छा लगा। आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा और ढेर सारा प्यार दीजिएगा तो आप लोग बहुत ही प्यारे हैं और हमें बहुत ही प्यार और सपोर्ट देते हैं। तो सभी दोस्तों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और हमारी रितिका बहन ने कमेंट किया है कि आज है 18 जनवरी 2024 तो आज हमारी रितिका बहन की जो है सालगिरह है, मैरिज एनिवर्सरी है। तो आपको मैरिज एनिवर्सरी की बहुत बहुत बधाई और आपको इस पर हमेशा सलामत रखे और आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रहे और आपकी ज़िंदगी में ढेर सारी खुशियाँ आए और 2024 आपका खुशी खुशी से बीते और आपकी गोदी जल्दी से भर जाए। ईश्वर से हमारी यही प्रार्थना है। तो बहन, आपकी शादी की सालगिरह बहुत बहुत मुबारक हो और आप आप दोनों लोगों की जोड़ी हमेशा सलामत रहे। ईश्वर आपको ढेर सारी खुशियाँ दे और जल्दी से नन्ना मुन्ना सा बाल गोपाल आ जाए आपके घर में। तो हमें बहुत ही अच्छा लगा, हमारी बहन ने हमें इनवाइट किया हमारे पूरे परिवार को। तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद, आपने इनवाइट किया और समझो हम आ गए। तो बहुत ज़्यादा खुशी हुई हमें, आपने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया। तो आपको बहुत बहुत बधाई हो। और हमारी भारती सैनी बहन है तो उन्होंने बहुत ही प्यारा सा कमेंट किया है, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारी मुमताज़ बहन है, वो भी बहुत ही प्यारा सा कमेंट करती हैं, जो कि हमारे सभी बहनें डेली वीडियो देखती हैं। सभी बहनों का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और हमारी खुशबू बहन है, वो भी बहुत ही अच्छा सा कमेंट करती हैं, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। और हमारी एक सारिका बहन है, उनका भी बहुत बहुत धन्यवाद। आप लोग ऐसे ही प्यारे प्यारे कमेंट करिएगा, हमें बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे सारे काम हमारे हो चुके हैं और उसके बाद में यहाँ पे सभी लोग आग तापने लगे हैं। जैसा कि आप सभी को बताया था कि सारे काम हमारे हो जाते हैं तभी आग ताप पाते हैं। तो यहाँ पे आग हमारे घर में पूरे दिन जलती है, ऐसी ही जलती रहती है, पर तापने का टाइम नहीं मिलता है। तो अब जाके सारे काम हो गए हैं। उसके बाद में सभी लोग हो गए हैं फुर्सत, उसके बाद में आग तापने लगे हैं। तो यहाँ पे दीदी और बिटिया है और दीदी का लल्ला है और।
और हम सभी बच्चे भी हैं तो सभी लोग अभी ताप रहे हैं और कई लोग तो इधर उधर घूमने के लिए निकल गए हैं अपने अपने काम से। तो काफ़ी लोग हैं हमारे घर में, बहुत ही अच्छा लगता है। तो यहाँ पे बस आग ताप लेंगे, उसके बाद में थोड़ा बहुत पढ़ाई करेंगे। तो दोस्तों आप सभी का बहुत बहुत तहे दिल से धन्यवाद। और आप लोगों का, आप लोगों को आज का ब्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताएं। कल फिर मिलेंगे नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए नमस्ते।